haryana chunav के लिए आम आदमी पार्टी ने दूसरी लिस्ट जारी कर दी है। दूसरी लिस्ट में नौ उम्मीदवारों के नाम हैं। थानेसर से कृष्ण बजाज आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार होंगे। इंद्री से हवा सिंह होंगे प्रत्याशी, तो रतिया से मुख्तियार सिंह बाजीगर को कैंडिडेट बनाया गया है। आम आदमी पार्टी ने अब तक उनतीस उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया है। हमारे सहयोगी भास्कर मिश्रा जुड़ गए इस खबर पर। भास्कर, अब इतना तो समझ में आ गया है कि अलायंस पूरी तरीके से खटाई में चला गया है और अब धीरे धीरे नामों का बाहर आना शुरू हो चुका है।
आ, बिल्कुल देखिए, अब ये कहा जा सकता है कि एकदम लास्ट का समय है और अब उम्मीद बहुत कम बची है अलायंस होने में। कांग्रेस अभी तक इकतालीस उम्मीदवारों का नाम घोषित कर चुकी है और आम आदमी पार्टी दूसरी लिस्ट के बाद उनतीस उम्मीदवारों के नाम घोषित कर चुकी है। ऐसे में अब संभावना बहुत कम बची है और आम आदमी पार्टी के पास में जो स्ट्रैटेजी पहले से ही तैयार बन के था वो ये कि कांग्रेस और भारतीय कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी में जो भी नाराज नेता होंगे उनको स्थान देंगे और उनके पास पहले से ही अपना वोट बैंक होता है और आम आदमी पार्टी का वोट बैंक, दोनों मिलकर कम से कम ऐसी स्थिति में रहेंगे कि वो एक फाइट दे पाएं। जैसे प्रोफेसर छत्रपाल को टिकट दिया गया है, वो भारतीय जनता पार्टी के पूर्व मंत्री रह चुके हैं, उनको टिकट दिया है आम आदमी पार्टी ने। इसी तरह से कांग्रेस के कृष्णपाल को टिकट दिया है और कोशिश ये है, कृष्णपाल भी भारतीय जनता पार्टी से ही है, माफ कीजिएगा, तो ये कोशिश ये है कि जितने भी नाराज असंतुष्ट कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं उन सबको आम आदमी पार्टी जगह देगी और कोशिश ये है कि तीस से पैंतीस सीटों पे आम आदमी पार्टी अपनी उपस्थिति बहुत ही मजबूती से दर्ज करवाए। इसमें डबल बेनिफिट है आम आदमी पार्टी को।
लेकिन भास्कर, ये जो उपस्थिति दर्ज कराने की भावना है, क्या ये बीजेपी और कांग्रेस दोनों पार्टी के लिए घातक हो सकती है?
और नहीं, देखिए, अगर अच्छी तरह से आम आदमी पार्टी haryana chunav में अपनी उपस्थिति दर्ज करवाती है तो इसका सीधा सीधा फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा और नुकसान कांग्रेस को होगा। गठबंधन को लेकर जो भी बातचीत चल रही थी, कांग्रेस के नेता जो भी बातचीत कर रहे, कर रहे थे, एक महीने से अधिक का वक्त हो गया, वो इतना लंबा इसलिए खींच रहे थे कि जितना कम से कम समय मिले आम आदमी पार्टी को कैंडिडेट उतारने के लिए, चुनाव में प्रचार करने के लिए, जनता के बीच जाने के लिए, उतना कम उनको नुकसान होगा। अगर साथ मिलकर चुनाव लड़ लेते हैं तो इतना तय था कि भारतीय जनता पार्टी को नुकसान होगा और कांग्रेस को फायदा मिलने वाला है। इस फायदे को कम करते हुए कांग्रेस ने बहुत लंबा खींचा है और अब दो से तीन दिन का वक्त रह गया है नॉमिनेशन में। कांग्रेस को यह लग रहा था कि अगर आम आदमी पार्टी अपने उम्मीदवार भी नहीं खड़े कर पाएगी तो नुकसान कहां से होगा, इसीलिए बातचीत का क्रम बहुत लंबा खींच रही थी कांग्रेस। और आम आदमी पार्टी को यह समझ में आ रहा था कि छत्तीसगढ़ और राजस्थान में जिस तरह से नुकसान पहुंचाया था कांग्रेस ने, वही नुकसान हरियाणा में पहुंचाने की कोशिश कर रही है। बातचीत अभी तक फाइनल नहीं कर रही है, लिहाजा आम आदमी पार्टी ने अपने कैंडिडेट के नाम घोषित कर दिए, उनतीस कैंडिडेट को चुनावी मैदान में उतार दिया है।
हमारी जानकारी के मुताबिक 50 से ज्यादा उम्मीदवार आम आदमी पार्टी हरियाणा विधानसभा चुनाव में उतारेगी। हालांकि पार्टी ये दावा कर रही है कि 90 सीट पे हम चुनाव लड़ेंगे, लेकिन हो सकता है कि वैसी स्थिति न आए। लेकिन इतना तय है कि अगर कांग्रेस के साथ गठबंधन नहीं हुआ तो सत्ता विरोधी वोटों का जो बंटवारा है वो होगा और इसका सीधा सीधा फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलने वाला है।
आप बने रहिए भास्कर, आप हमारे साथ। इस वक्त की बड़ी खबर एक बार फिर हम दर्शकों को बता दें, हरियाणा के लिए आम आदमी पार्टी ने अपनी दूसरी लिस्ट भी जारी कर दी है। बहुत शुक्रिया भास्कर आपका पूरी जानकारी के लिए।